ताफ़ालेकुम शुरुइंटेट्स, आज का हमारा टॉपिक है Separate Entity Concept and Going concerned Concept Separate Entity and Going concerned Concept Если ऀसे क्सेप्ध कोंसेट्स aplikating concepts, हम यहा लिख लेते हैं, ひ它 काउंटिंग concepts इससे पहले कि घाने Separate Entity and Going concerned Concept का होता है, हम देखते हैं, accounting concepts किसे कहते हैं? हम अपने बिजनस के तमाम मामौलात को अकाउंटिंग में जिन rules के तहत record करते हैं उन rules को हम कहते हैं वो हमारे accounting concepts हैं अब हम आते हैं आज के टॉपिक पे और सीखते हैं separate entity concept क्या होता है separate entity में separate का मतलब है अलग और entity हम कहते हैं अलग वजूद को अलग शेनाखत को अलग आइडेंटिटी को सेपरेट एंटिटी कोंसेट के नाम से जाहर है इसमें दो चीजे होती है एक बिजनस को कौन लोग चलाते हैं बिजनस के किसका होता है बिजनस के ऑनर को सेपरेट एंटिटी कोंसेट के मताबिक बिजनस को हमेश इसे तरह हम लिए के Ihnen नहीं जा रहा है उगर रुटरी आध हम इस्थे के भी, उसे तालुक आध मुझाए है उसे नहीं करते हैं हम अपने बिस्नेस के मामुलाब के उसे नहीं लिकेंगे एक कीन है तरह हम तनकर पनाकर उसे एक पुटर, आध हम शोपह लिएगर अध के लिए गारी चाहिए होती है वो गारी खरीदता है अब बिसनस के लिए वो एक ट्रक खरीदता है डिफरंट सिटीज में उसने अपनी टी शिर्ट फेजनी है ट्रक खरीद रहा है वो अब उस ट्रक को खरीदने के लिए जो उसके पैसे लगते हैं जो उसका कैश जाता है वो cash वो business में लिखेगा business के account अब maintain करेगा उसमें वो cash भी लिखा जाएगा और जो truck आया है उस truck के कीमत भी लिखी जाएगी truck और cash business के कीमती चीज़ें हैं इनको हम लोग asset कहते हैं इसे तमाम चीज़ें जो business के फाइदे के लिए होती हैं और उनका इस्तमाल ज्यादा अर्से के लिए हो सकता है वो हमारा business का asset होता है और asset तमाम assets को हम business की statement balance sheet में लिखते हैं अब अगर honor से business के पास कुछ जा रहा है honor business को क्या देगा honor business में cash invest करता है जो honor business में cash invest करता है उसे हम honor का capital और business का capital क्याते ह兩個 है जो investment करेगा business में और ऐसी तमाम चीजे जो अच्चा जाएगी अब jezer अच्चे फसक्राफिट का जा क्या जाएगा जब business का profits होते हैं तो बिजिश profit का शेर जो है वो जो आप को देता है business के पास capital आता है और बिजनस से honor के पास profit का share जाता है ऐसी तमाम चीज़ें जो honor से business के पास जाएंगी और business से honor के पास जाएंगी उन तमाम चीज़ों को हम business के accounts में लिखेंगे separate entity concept के मताविक business एक अलग body है एक अलग उसकी शेनाखत है और honor एक अलग body है, उसकी एक अलग शेनाखत है और हम accounts में business के तमाम मामूलाद को record करते है honor के personal चीज़ों को business के account से बिलकुल अलग रखा जाता है अब हम जानते है going concern concept क्या होता है going का मतलब है continue रहना चलते रहना going concern concept हमें ये बताता है जब भी कोई business start किया जाएगा वो इस intention से start किया जाएगा कि वो long period के लिए business चलता रहेगा business जब start किया जाएगा intention उसे बहुत जब खतम करने की नहीं होगी going concern concept जो है वो companies को allow करता है company जब भी कोई cost लगाएगी कोई ऐसा खर्चा company करेगी जो खर्चा company का लंबे अर्से के लिए होगा कोई cost company की ऐसी जिसका फाइदा company को लंबे अर्से के लिए होगा उस cost को company allocate कर सकती है मतलब divide कर सकती है उस cost को future period पर भी going concern concept को हम एक मिसाल के जरीए समझते हैं हमने एक machinery खरीदी उस machinery की cost थी हमने machinery की cost थी companies going concern concept को follow कर रही है और जो नजर आ रहा है कि लंबे अर्से तक companies चलती रहेंगी वो इस machine को अपनी books में कैसे record करेंगी वो हम देख लेते हैं और हम यह भी देखेंगे वो companies जो going concern को follow नहीं कर रहीं या जिनका लंबे अर्से तक काम करना काम करते रहना खत्रे में है वो इसको अपने पास इस asset को किस तरह से इस machine को किस तरह से record करेंगी अब हम देख लेते हैं ऐसे company जो लंबे अर्से तक चलेगी और going concern concept को follow कर रही है वो अपनी machine को अपनी accounts के books में कैसे record करती है machine खरी दी गई 4 लाकी और 4 साल तक के लिए machine इस्तमाल होगी company machine को अपनी balance sheet में लिखती है जहां company के माली हला जानने के लिए balance sheet बनाई जाती है उस balance sheet को B.I.S. से हम लोगों ने जायर किया दिखाया balance sheet में हम लोग machine को हम कहते है company की कीमती चीज़ है company का asset है asset में हम लिख देंगे company के पास machine आई और machine की कीमत कितनी है machine का machine की कीमत है budget beetje 4 लाक हमने यह लिख दिया इसके बाद क्या हुआ machine जितनी चार साल तक इस्तमाल हो सकती है लेकिन एक साल में हम जितनी machine इस्तमाल करेंगे वो हम देखते हैं कितनी मशीन इस्तमाल होगी चार लाग को हमने डिवाइट कर दिया चार से इसका मत्तब है हर साल इस्तमाल करने के बाद मशीन कितनी इस्तमाल होती है हर साल एक लाग और एक लाग इस्तमाल करने के बाद एक साल के एंड पे इस मशीन की कीमत इसको हम लिखेंगे, यह हमारा एक साल का खर्चा, एक साल का expense, expense को हम profit and loss statement बनाते हैं, उसमें हम इस expense को लिख देंगे, हमने देखा profit and loss में इसकी recording हमने किस तरह की और balance sheet में हमने इस asset की recording किस तरह की, अब हम देखते हैं, ऐसे company जिसके debts बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, debts ज् जिससे नजर आ रहा है, debt ज्यादा है, तो company की going concern जो है, वो कम हो जाएगी, या going concern खत्रे में चली जाएगी, ऐसे companies अपने asset को, अपनी machine को कैसे record करेंगी, यह हम देखते हैं, ऐसे machine, अपने machine को, machine खरीदी, उस machine को asset treat नहीं करेगी, क्योंकि यह asset वो तमाम चीज़ें होती है जिनका फाइदा एक साल से लंबे अरसे के लिए होता है, machine की कितनी cost आई हमारे पास, चार लाग, यह चार लाग cost पूरी की पूरी company अपने profit and loss में खर्चों में लिखेगी, क्योंकि हमें यह नहीं पता कि यह company लंबे अरसे तक चलेगी, या नहीं चलेगी, इसलिए हम profit and loss म जिस साल में machinery खरीदी गई, उसी साल में पूरे का पूरा चार लाग रुपे उसका खर्च लिख देंगे, इसके इलावा हम यह करेंगे, इस machinery के लिए हम इस machine की market value find करेंगे, अगर market value इस value से different है, तो हम देख लेते हैं, जो market value हम find करेंगे, उसे हम NRV या net reliable value कहते हैं, अगर net reliable value, मतलब अगर इसे सेल करें, तो सेल करने पे हमें 3,50,000 मिल सकता है, इस machine को सेल करने पे, तो हम 3,50,000 रुपे अपने expense में income statement में लिखेंगे, या profit and loss भी जिसे हम कहते हैं, हम 3,50,000 लिखेंगे और 50,000 रुपे का loss हम लिख देंगे अपनी profit and loss statement में, इस तरह से हम going concern concept के सा अपनी machine को accounting में record करते हैं, आज हमने accounting के दो concept सीखें जिन में से पहला concept था separate entity concept, separate entity concept के मताबिक हमने देखा, business का एक अलग वजूद और शिनाख्त है और उसके honor का एक अलग वजूद है, हम business के तमाम चीज़ों को accounting के books में record करते हैं, इसके बाद हम आए going concern concept पे, going concern concept में हमने देखा, business जब भी start किया जाएगा, वो लंबे अर्से तक continue रहने की intention से start किया जाएगा, और going concern concept के मताबिक हम business की recording किस तरह करते हैं, और going concern concept के बगएर हम business की recording किस तरह करते हैं,